हेलो फ्रेंज चलिए मैं आपके लिए फिर से एक और नए डिजान का टूर्मेट लेकर आई हूँ जो ये बनाने में बिलकुल आसान है जिसमें हम दिये दो कलिया मना चुके हैं यहां पर ये देखिए जो हम आपको तीशरी कली बताएंगे तो ये मैं आपको सुरू से ही बत बनाने के लिए मैंने यहां पर 27 फंदे डाले हैं बीशर साथ आपको जितना बड़ा चाहिए अपने हिसाब से फंदे इसमें डालके इसको इस तरह से ही बनाएं जिस तरह से मैं आपको बताऊंगी तो देखिए बिलकुल आसान है बनाने में और किसी भी तरह से इसे बनाई हुई है फंदे डालके यहां पर यह शुरूवा से तो उसी तरह से देखिए मैंने यहां पर फंदे डाल लिये हैं और यह फंदे डालके मैं दो सलाई यहां पर पिंग कलर की बनाऊंगी जब हमने तीसरी कली को बनाना है तो उसी तरह से मैं आपको यह तीसरी कली ब देखिए इस तरह से चार कलर की बूल से आपको बता रहे हैं आप अपनी पसंद की कोई भी बूल ले ले इसमें तो चलिए यहां पर हम बनाना स्टार्ट करते हैं वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज जरूर लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके जरूर बताएं हमारा प् देखिए मैंने यहां पर फंदे डाल लिए हैं और फंदे डालके हमने यह रेखिए पहली सलाई इस तरह से बनानी है इसको उल्टा-उल्टा चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें तो देखिए यहाँ पे हम पहली सलाई पे लाश्ट का एक फंदा छोड़ेंगे अपने पसंद के कोई भी इसमें कलर ले सकते हैं और मैंने वूल को फूल्ड कर लिया है आपके पास मोटी वूल है तो आप सिंगल वूल से ही बनाए तो देखिए मैंने यहाँ पे लाश्ट का एक फंदा छोड़ दिया है यह देखिए और यहीं से टन करेंगे और यहाँ पे फिर दूसरी सलाई भी हम बनाएंगे तो दूसरा फंदा भी हम इसी तरह से छोड़ देंगे तो यह उल्टी सलाई को बनाते हैं फिर दिखाते हैं तो उल्टी सलाई यहां पर बना लिए लास्ट धागा पीछे करेंगे हम और यह वाला लास्ट वाला फंदा हम सीधा बना लेंगे यहां पर इस तरह से यह finishing आ जाए अब आगे हैं सीधी सलाई पर फिर से हम एक सलाई और बनाएंगे लाश्ट का एक फंदा और छोड़ेंगे तो यहां पर दो सलाई यहां हम बना लेते हैं यहां तक मैं एक फंदे तक दूसरे फंदे तक छोड़ने तक यहां तक बना लेती हूँ इसके बाद दिखाती हूँ तो चलिए बनाते हैं इसको उल्टी सलाई पर फिर दिखाते हैं तो देखे फ्रेंस मैंने यहां पर लाश्ट का फिर से एक फंदा छोड़ दिया तो यहाँ पर यह देखिए, दो सलाईया हमने बना ली हैं, एक, दो, दो फंदे मैंने छोड़ दिये हैं, एक, एक सलाई पर, और यही से हम टन करेंगे, अब यह देखिए, यहाँ से हम अपना, इसमें दूसरा कलर लगा देंगे, यह देखिए, इस तरह से ग्रीन कलर लगा दिया है, दो फंदे पिंक कलर के छोड़ दिये हैं, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, तो दस फंदे मैंने यहाँ पर, यह ग्रीन कलर से बना लिए, आगे के फंदे हम यह देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तहिरा, चोड़ा, पंदरा, तो देखिए, सीधी सलाई में जो फंदा जैसा है, उसी कलर से हम बना के कंप्लिट करेंगे, यहां पर ग्रीन कलर के 10 फंदे बना लेंगे, और यह हम बना लेंगे, पिंक कलर के, देखिए, मैंने यहां पर यह 10 फंदे ग्रीन के बनाने हैं, और 15 फंदे यह, दो फंदे हमने छोड़ दिये हैं, 27 फंदे मैंने यहां पर डाले हैं, 20 और साथ, तो जो फंदा जैसा है, स तो हमने क्या करना होता है कि धागे को बराबर ही खींचना है ज्यादा इसको खींच के नहीं लेना है तो हमारा इसलिए जोला जाता है नहीं तो ज्यादा खींचना है और नहीं ज्यादा दीला रखना है तो आपका बिल्कुल भी जोलने ही आएगा इस तरह से आप बनाओगे तो तो देखिए दागे को इस तरह से रोज करते हुए और गिरीन दागा आगे लाएंगे और दस पंदे हम ये भी बना लेते हैं ये देखिए ये देखिए 27 फंदों में भी ये काफी बड़ा बनना है अब ये देखिए यहाँ पर यहाँ पर अब 10-11 फंदे हम बनाएंगे तीन फंदे हम पिंक कलर के गिरीन से बनाएंगे आगे की तरफ से ये देखिए इस तरह से तो यहाँ पर मैं गिरीन वाला फंदा एक बना लेती हूँ यह देखिए पिंक वाला फंदा एक गिरीन से बना लिया है आगे के फंदे हम एक एक फंदा मैं बढ़ा रही हूँ और लास्ट का एक एक फंदा हम छोड़ेंगे लास्ट का फंदा के सिदह बनाना है इस तरह से यह देखिए अ desde आप यहां पर जो फंदा कंप्लेट करेंगे और लास्ट क गिरीन वाला फंदा छोड़ेंगे यहां पे एक फंदा तो चलिए इसको बनाते हैं और लास्ट में से आपको फिर से दिखाते हैं कि सीधी सलाइमे जो फंदा जैसा था वह बना के complete कर लिए लास्ट का एक फंदा फिर से छोड़ देंगे और यहीं यह देखिए अब यहां पर मैं दूसरा फंदा पिंक वाला ग्रीन से बना रही हूं एक फंदा यह देखिए और आगे के पिंक से ही बनाने हैं सीधी सलाई में जो फंदा जैसा है उसी कलर से बनाएंगे लास्ट का एक फंदा छोड़ेंगे तो चलिए बनाते हैं इसको इसी तरह से इसके बात दिखाती हूं आपको लास्ट का फंदा हमेशा सीधा ही बनाना है एक तो चलिए बनाते हैं इसको इसी तरह से तो देखे फ्रेंस मैंने फिर से दूसरा फंदा लाष्ट का एक छोड़ दिया है और यहीं से टन करेंगे तो यहाँ पर यह देखे दो फंदे में बढ़ा चुकी हूँ आगे की तरफ एक दो अब तीसरा फंदा भी हम आगे की तरफ बढ़ा लेते हैं तो यहाँ पर यह देखे इस तरह से यह देखे तो यहाँ पर यह तीसरा फंदा मैं बढ़ा ली हूँ तीन फंदे मैं ये पिंक वाले गिरीन से बना ली हूँ, ये देखिए, एक, दो, तीन, आगे के ये हमारे बारा फंदे बच गए हैं, ये देखिए इस तरह से, एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, और ये देखिए लाश्ट का बार है, बारा फंदे पिंक के बच गए हैं, तीन फंदे हमने पिंक वाले गिरीन से बना लिए हैं, ये देखिए इस तरह से, सीधी सलाई में जो फंदा जैसा है, उसी कलर से बनाएंगे, और लाश्ट का तीसरा फंदा हम गिरीन वाला छोड़ देंगे, तो चलिए बनाते हैं इसको इसी तरह से, इसके बात दिखाते हैं, उल्टी सलाई पे फिर से आपको, सीधी सलाई को बना लेते हैं, देखिए यहाँ पे हम सीधी सलाई को बना लिया और तीसरा फंदा भी हमने गिरीन वाला छोड़ दिया है, तो यहाँ पे पांच फंदे चुक चुके हैं, अब यहीं से टन करेंगे, लाश्ट का गिरीन वाला फंदा एक एक छोड़ते हुए जाएंगे, और आगे की तरफ फ्लावर हम बनाते हुए जाएंगे, तो किस तरह से बनाना है, देखिए, अब यहाँ पे हम अपना तीसरा कलर, यह देखिए, बारा फंदों में मैं अपना डिजाइन बना हुई, आ मैं और देखिए, और आगे के फंदा पिंग से ही बना के कम्प्リिट के tangible, सिपना खीचना नहीं हो फुरे, देखिए अजया दै दिथा जाएंगे, तो आपक ज़् focus बनाना इंक मैं यह द्बनां यह दे DAN देखिए जब चार्णत को से खहना युका दीग के एस आगे के मैं जो फंदे जैसे हैं उसी कलर से बनाएंगे और चटा फंदा हम लाष्ट का पांच फंदे छोड़ चुके हैं यहां पर गिरीन वाला चौता फंदा चोड़ देंगे यानि कि छटा फंदा हम छोड़ देंगे तो ये मैं सीधी सलाई में दो फंदे ये रेड से ही बनाऊगी तो इसको बना लेती हूँ ये देखिए इस तरह से बहुत आसान है और बनने के बाद पूरा डॉल मेट जब बन जाता है बहुत सुंदर लगेगा और किसी भी तरह से यूज करें इसको टेबल मेट की जगए भी यूज कर सकते है तो देखिए धागा पीछे करेंगे और रेड वाला धागा आगे लाना है तो ये दो फंदे हम रेड से बना लेते हैं पीछे धागा करेंगे गिरिन को आगे लिए आते हैं लाश्ट का एक फंदा छोड़ देते हैं और उल्टी स्लाई पर फिर से दिखा देते हैं एक बार तो देखें यहाँ पर मैंने चौथा फंदा यानि गी छे फंदे छोड़ चुके हैं हम यही से टन करेंगे अब यह देखिए हम इसमें अपना चौथा कलर लगाएंगे तो देखिए जहां पर हमारे गिरीन वाले फंदे इसी तरह से बनेंगे और लाश्ट का एक फंदा हम छोड़ेंगे बस अब यह देखिए यह रैड वाले फंदे मुझे यह दूसरे कलर से बनाने है और पिंक के आगे के फंदे मैं रेड से दो बढ़ा लूँगे आगे की तरफ यह देखिया इस तरह से तो यहां पर फुलावर के लिए डिजाइन शुरू हो गया है मेरा तो यह मैंने यहाँ पर रेड वाले फंदे दो जामनी कलर से बना लिए और पिंक वाले दो आगे की तरफ बढ़ा लिए हैं जिस तरह से यह देखिए हम रेड से बढ़ाते हुए गये हैं और जामनी कलर से बनाते हुए गये हैं अदलते बदलते उसको और आगे के फंदे पिंक से ही बनाएंगे तो बनाते हैं इसको सीधी सलाई में जो फंदा जैसा है उसी कलर से बनाएंगे सीधी सलाई में जो फंदा जैसा है दो जामनी कलर से बनाएंगे और दो फंदे रेड से बनाएंगे बाकी के यह यहाँ पे पिंक से ही बनाएंगे चोड़ देंगे तो बनाते हैं इसको देखे मैंने यहां पर लाश्ट का सातमा फंदा छोड़ दिया है यह रेखिए और यहीं से वापिस हो जाएंगे अब यह देखिए हम आगे के फुलावर के फंदे उनको फंदों को जो हमारे जामनी कलर से हैं वो हम रेड से बनाएंगे रेड वाले फंदे जामनी कलर से इस तरह से बनाएंगे तो देखिए यह फंदे मैं यहां पर धागा इस तरह से पकड़ूँगी और मुझे यह रेड स इससे बनाने हैं यह देखिया और आगे के दो में तो अब की बना रहे है तो ऊचालो निचे लाइन इस तरहे हमारा यह लिजयन इस अ की यहां पर अगे की कि फंदे ये फिंक से ही बनाएंगे अभी यहां पर दो च्छे फंदे बाकी है पिंक कलर के तो यह मेरा डिजाइन लाश्ट तक ही बनेगा छे फंदों तक ही सीधी सलाई में जो फंदा जैसा है उसी कलर से हम बना लेंगे यहां पर यह देखिए जो जैसा फंदा है उसी कलर से बनाएंगे और लाश्ट का आठमा फंदा हम छोड़ देंगे इसलाई यहाँ पर बना ली है और हम आपको दिजाइन वाले फंदे प्लावर वाले फंदे आपको बता रहे हैं ये रेखिए ये वाले फंदे मुझे इस कलर से बनाने और ये वाले फंदे मुझे रेड से बनाने हैं ये रेखिए अब दो फंदे मैं आगे के रेड से बना लूँगी पिंक वाले अब चार फंदे बचे हैं हमारे इसी तरह से ये चार फंदे भी हम बना लेते हैं लाश्ट में आपको फिर दिखाते हैं बिल्कुल आसान है ये देखी अब सीधी सलाई में जो फंदा जैसा है उसी कलर से हम बना के कंप्लेट करेंगे लाश्ट का हम नौमा फंदा छोड़ देंगे तो देखे बता देते हैं एक बार दागे को क्रोश करते हुए हमने सीधी सलाई इस तरह से बनानी है दागा हमने पीछे किया ये चार फंदे बना लिए ये देखिए रेड के फंदे हैं तो रेड से बना लिए ये दूसरे हमारे कलर से हैं तो ये हमने धागे को आगई करके इस कलर से बना लिए पीछे दागा करेंगे अब रेड के हैं रेड से बनाएंगे और रेड ये वाले फंदे हम शीधी सलाई को जो फंदा जैसा है उसी कलर से बनाएंगे अब यहां पे हम नौमा फंदा लाश्ट का गिरीन वाला छोड़ देंगे तो यहां से ये देखिए सीधा सीधा डिजाइन हमारा बनना है जो फुलावर वाले फंदे हैं बार फंदे इसमें हमारा ये डिजाइन इसी तरह से बनेगा ये देखिए तो यहां पे ये दो चार छे आठ नौमा फंदा छोड़ दिया है देखिए यहां पे हम फुलावर में दस फंदे बना चुके हैं अभी बार में फंदे मारे बचे हैं दो फंदे अभी तो देखिए ये लाश्ट का मैं आपको दिखा रही हूँ लाश्ट का फंदा हमने दस मा छोड़ दिया है ये रिखिए अब ये रेड वाले फंदे हम इस कलर से बनाएंगे और ये रेड से बनाएंगे और ये हमने और ये रेखिए यहाँ पर आदि पत्ती डिजाइन की कम्प्लिट है ये रेखिए तो ये दो फंदे हम अब वैड से बना लेते हैं तो यहाँ पर ये रेखिए डिजाइन हमारा पूरा बारे फंदों में हो चुका है अब सीधी सलाई में यहीं से टन कर लेंगे सीधी सलाई में हम जो फंदा जैसा है उसी कलर से बनाएंगे और लाष्ट का हम ग्यारमा फंदा छोड़ देंगे तो देखिए यहाँ पर मैं इस फंदे को लाष्ट वाले को इस तरह से बना लेती हूं तो देखिए यहाँ पर हमने जो जैसा फंदा था वो हमने बना लिया सब्सक्राइब चेर 8 जोड़ना लिया यह चार फंदे में सब्सक्राइब को आगे की तरह बढ़ार मैं तरह से मैं करओंगी और यहाँ पर एक एक फंदा जो यह हमने छोड़ा है इनको हम बनाते हुए जाएंगे तो देखिए एक बार आपको बता देते हैं किस तरह से प्लीज वीडियो पूरा देखें तभी आपको समझाएगा यह रेखिए रिजाइन हमारा उसी तरह से बनेगा जो फंदा जैसा कलर को बदलते हुए यहाँ पर यह रेड वाले फंदे हम इस कलर से बनाएंगे यह रैखिए इस तरह से अभ यहाँ पर वो दो रेड वाले फंदे आ गए हैं यह रैखिए और ये रेड वाले फंदे दो मैं पिंक से इस तरह से बना लूँगे ये देखिए अब डिजाइन को कम करेंगे जिस तरह से बढ़ाया था उसी तरह से ये देखिए लाश्ट का धागा पीछे और लाश्ट का जो ग्यारा फंदे छोड़े वो एक एक करके छोड़े हैं उसी तरह से एक एक करके बनाएंगे उनको ये रेखिए इसी तरह से ये डिजाइन हमारा बनेगा आधी पत्ती कम्प्लिट है उपर को आधी पत्ती इस तरह से बनेगी जिस तरह से छोड़े हैं उसी तरह से हम उनको बना लेंगे ये रेखिए और रेड आगे लाएंगे अब यहाँ पर हम गिरीन आगे लाएंगे अपना तो देखिए यहाँ पर ये चार फंदे बना लेते हैं गिरीन के जो छोड़ने बाकी रह गए थे ये देखिए इस तरह से अब हमने ये 11 फंदे छोड़े हैं एक एक करके उसी तरह से हम इनको बनाएंगे तो यहाँ पर 11 फंदा हम बना लेते हैं और यहीं से टन कर लेते हैं अब जिस तरह से छोड़ें उसी तरह से बना के कंप्लिट करेंगे देखिए इस तरह से 11 फंदा बना लिए है डिजाइन को बदलेंगे ये फंदे हम रेड़ वाले इस कलर से बनाएंगे और इसे हम रेड़ से बनाएंगे बीच में डिजाइन हमारा उसी तरह से बनेगा और लास्ट में जैसे नीचे के फंदे हम रेड से बनाते गए थे उसी तरह लास्ट में रेड आ जाएगा हमारा तो देखिए यहाँ पे अभी यह रेड वाले फंदे मैं पिंक कलर से बना लेती हूँ तो आगे के दो फंदे भी रेड के ही आ गए हैं हमारे यह रेखिए यह रेखिए जिस तरह से यहाँ पे रेड का आगे फंदा चला है उसी तरह से यहाँ पे कम होते हुए भी रेड का ही चलेगा तो सीधी सलाई को जैसा जो फंदा है उसी से कलर से बना लेते हैं दसमा फंदा हम इसी में बना लेगे जिस तरह से छोड़े हैं उसी तरह से उल्टी सलाई बना ली है फिर से उल्टी सलाई पर फिर से दिखा रहे हैं और यहाँ पर अब यह देखिए नौ फंदे ही बचे हैं दसमा फंदा मैंने ले लिया है यह ग्रीन वाले फंदे तो मेरे ग्रीन से ही इसी तरह से बनेंगे बीच का फिलावर इसी तरह से बनेगा यह देखिए अब यहाँ पर यह फंदे मैं रेड से बना लेती हूँ 12 फंदे इसी तरह से कम हो जाएंगे और ये फंदे मैं इस color से और यहाँ पे red से और आगे के red वाले फंदे मैं pink से बना लेती हूँ इसी तरह से यहाँ पे design कम हो रहा है हमारा और आगे के फंदे भी यह pink से ही बनाएंगे लाश्ट का फंदा सीधा बनाएंगे यह रेखिए इस तरह से तो यहां पर भी छे फंदे डिजाइन के बाकी है यह रेखिए तो यह मैं कम कर लेती और यहां पर इसी तरह से यह लाश्ट के फंदे करके ले लेती हूं यह यहां पर छे फंदे भी बना लेती हूं फिर दिखा चार फंदे गिरीन के बचे हैं, एक ही करके हमने सभी फंदे बना लिए हैं, अभी एक फंदा बाकी बनाना है और तीन फंदे जिस तरह से गिरीन वाले पिंक से बनाए थे, उसी तरह कम करेंगे उपर की तरफ, तो देखिए, मैं दिखा देती हूं आपको Last का हमने यहाँ पर यह देखिये, अब हमने पिंक से ही बनाना है, तो यहाँ पर दो जो कलर लगाए तो फ्लावर हमारा कंप्लीट है अब दो कलर ही चलेगे, फ्लावर बनाने के बाद यह देखिए जाम्नी कलर और रेड हमने यही पर बंद कर देना है, यह देखिए, लाश्ट का जो फंदा जैसा है उसी कलर से बना के कम्प्लिट करेंगे, यह देखिए, इस तरह से, तो मैं यह सीधी सलाई को जो फंदा जैसा है उसी कलर से बना के यह पिंक वाले पिंक से और यहाँ पर धागा बंद हो गया है, अब जो फंदा जैसा है उसी कलर से लाश्ट काम एक फंदा ले लेंगे, और हमने यहाँ पर यह वाले फंदे जो बढ़ायते यह देखिए, एक, और दो तीक उसी तरह से हम यहां पर तीनबह पर कम करेंगे तो यह मैं बना लेती हूं सीदी स्हलाई को फिर दिखा देती हुं की फ्रेंस यहां पर हमारा चोथा फंदा हम बना लेते हैं सीधी शलाइट पर और यह देखिए एक बात और समझने आपको जहां पर भी आपको गैप दिखेगा वहा ही पे यह आपने इस तरह से फंदा उठा के अगर आप फंदा नहीं तो आपका जोलाएगा नहीं आपका गय पाएगा इस तरह से बन जाएगा यह देखिए इसके बाद यह देखिए तीन फंदे बचे हैं अब तीन फंदे जिस तरह से हमने यहां पर पिंक के बढ़ाए थे उसी तरह से हम कम करेंगे तो देखिए किस तरह से यह भी आपको तक देर अंहिस में आए था सुचत है अब उपर की तरफ यह मैं यह लोगी से को बना जो पर eller나 ना शुत हूं जो एक हैं इक सुचत है लोगए ह और रही आससला पर त्लिए भाद कर दो ऑखर दिए लगलने यहांपर ये तीनों फंदे भी बना लेंगे इसी तरह से एक एक करके,ि तो मैं ये बना लेती हूँ ये छाँब है उसी तरह से फिर दिखाती को तो दया थिए अधेश। यहाँ पर ढ़시 है यह देखिए यहां पर यह पंदरा फंदे रह गए है यह गिरीन आगे लाएंगे और यहां पर यह देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो और यह देखिए यहां पर गैप दिख रहा है तो गैप के लिए फंदरा उठा लेते हैं और दूसरे फंदे के साथ उसको बना लेते हैं दस तो दस फंदे यह बना लिए हैं और लाश्ट के जो दो फंदे हम नहीं है यह पिंक कलर से छोड़े हैं तो देखिए धागे को इस तरह से लाते विए यह पिंक कलर के फंदे भी मैं यहां पर बना लेती हूं इस तरह से यह देखिए तो दोनों फंदे मैंने बना लिए पूरा पिंक से ही बनाना है सभी फंदे 10 फंदे ग्रीन के और 15 फंदे पिंक के हैं तो यहां पर पत्ति हमारी बन के कम्प्लीट है कि इसी तरह से आपने पूरा डॉल मैट कम्प्लीट करना है इसमें आपकी कि छे पत्तियां बन जाएंगी कि यह लिखिए अब फिर से हम दो फंदे लाष्ट के इसी तरह से दो सलाईयां बनाते हुए यह दौनों फंदे मैंने बना लिये हैं अब लाष्ट के मैं फिर से दो फंदे इसी तरह से छोड़ूँगी यहां पर एक एक करके और दो सलाईयां बना लूँगी यहाँ पर चौती पत्ती बनाने के लिए इसी तरह से आपने पूरा डोर मेट कम्प्लीट करना है यहाँ पर हम इतना ही बता रहें आपको यह रेखिए बनाना आपने उसी तरह से है यह रेखिए अब यहाँ पर मैं सलाई बनाऊंगी दो एक एक करके दो फंदे छोड़ूंगी है जिस तरह से मैंने यहां से आपको बताया था उसी तरह से यहां पर बना लेते हैं तो देखे फ्रेंस यहां पर हमारी तीशरी पत्ती बनके complete है यह देखे यहां पर तीन पत्तियां हमारी बन गई है यह देखे बिल्कुल भी इसमें जोल नहीं आ रहा है इसी तरह से आपने बनानी है जिस तरह से मैंने आपको बताया है धागा आपने ज़्यादा नहीं खीचना है और यह देखे यहां पर हमारा यह छे पत्तियों का डोर्मेट complete हो जाएगा यहां पर मैंने आपको तीन पत्तियां ही बना करके बताई है तो देखे काफी सुन्दर लग रहा है और बनाने में बिल्कुल आसान है यह देखे इस तरह से आप अपनी पसंद के इसमें कोई भी कलर ले सकती है यह देखे इसी तरह से आपने पूरा डोर्मेट करना है तो चलिए हम मिलते हैं इंगली वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई